हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि मैं हृदांशी के नेल्स कैसे काटती हूँ। और यहाँ पर हृदांशी सो रही है तो मैं सोच रही हूँ कि यही मौका है, इस टाइम इसके नेल्स काट देती हूँ, नहीं तो अब जैसे कि ये बड़ी हो गई है तो इसे लगता है कि पता नहीं मेरी उंगली के साथ क्या कर रहे हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा डरती है। तो खैर यहाँ पे मैं नेल्स काटना शुरू करती हूँ। आप देख रहे हो कि ये सो रही है और मैं जल्दी जल्दी इसके नेल्स काट रही हूँ। यहाँ जो मैंने सीज़र यूज़ किया वो किया लव लैब की। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपको परचेज़ करनी है तो। आप अगर एक पैटर्न नोटिस कर पा रहे होगे तो जो नेल्स के पीछे की जो स्किन है उसे मैं अपने थंब से प्रेस कर रही हूँ और फिर यूज़ कर रही हूँ सीज़र का। मैंने वो मैग्नीफाइंग ग्लास वाला नेल कटर भी यूज़ किया था, बट वो मुझे इतना वर्दी नहीं लगा, चाइनीज़ प्रोडक्ट टाइप का ही लगा मुझे, जो कि बस दिखने में अच्छा होता है, यूज़ नहीं होता। तो जब से हृदांशी हुई है सबसे पहले दिन से उसके नेल्स मैं ही काट रही हूँ और इसी सीज़र से काट रही हूँ। सो ये बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है और हृदांशी को कभी पता भी नहीं चलता। जब से वो बड़ी हुई है, उसने अपनी बॉडी पे कंट्रोल लिया है, तब से इसके नेल्स मैं सोते वक्त ही काटती हूँ। नहीं तो जब तक zero to six months I guess आप जागते हुए भी बच्चे के नेल्स काट सकते हो। तो आपने देखा कि मैंने एक हाथ के नेल्स इसके काट दिए हैं। अब बात करते हैं दूसरे हाथ की, और ये नेल्स बहुत ज़्यादा गंदे हो रहे हैं इसके। सो, मेरा यही तरीका है। अब आप देखेंगे कि मैं इसका हाथ पकड़ रही हूँ और जो स्किन है नेल्स के पीछे की उसे आप यूँ प्रेस करेंगे, जिससे क्या होगा आपको एक सेफ़ थोड़ी सी एज मिल जाएगी जो सिर्फ आपके बच्चे के नखून पे ही सीज़र टच होगी, उसकी स्किन पे सीज़र टच नहीं होगी। तो आप इस तरीके से पकड़ के नेल्स इस बच्चे के काट सकते हैं। सोते हुए अगर आप नेल्स काटते हो तो कोई ज़्यादा दिक्कत तो नहीं होती, बट कभी-कभी हृदांशी सोते हुए भी बहुत ज़्यादा रिजिड सी हो जाती है। अब यहाँ पे देख रहे हो कि मैं सीज़र से डायरेक्ट ही काट रही हूँ। ये मिथ है कि सीज़र से काटने के बाद बच्चे के नेल्स की शेप नहीं आती। आप ये चीज़ बहुत अच्छे से देख सकते हो कि हृदांशी के नेल्स में बचपन से जब से वो हुई है सॉरी तब से इसी से काट रही हूँ, फिर भी कोई दिक्कत नहीं हो रही है, उसके शे उसके नेल्स की प्रॉपर शेप आती है। ये एक प्रॉपर मिथ है, इस चीज़ को सीरियसली मत लेना। मैंने वो मैग्नीफाइंग ग्लास वाले जो आजकल नेल कटर चल रहे हैं वो भी लिया था अमेज़ोन से, बट वो मुझे इतना वर्दी नहीं लगा क्योंकि उसका मैग्नीफाइंग ग्लास की जो लेंस था वो प्लास्टिक का था, तो उससे बेटर तो मुझे सीज़र ही लगी। मैं हाथों और पैरों के सेम सीज़र से काटती हूँ, अगर आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, वैसे ज़रूरत है नहीं। सो, अब मैंने हाथों के काट दिए हैं। पैरों के हृदांशी के नेल सिर्फ थंब का बड़ा है, तो मैं सिर्फ उसका थंब का नेल ही ट्रिम करूँगी। बाकी हृदांशी के नेल्स अभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, एक साल तक के बच्चे के बहुत सॉफ्ट होते हैं। तो बहुत लोग सोचते हैं कि हम इसे अंगूठे से खींच देंगे या नहाते वक्त खींच देंगे, तो प्लीज़ ये प्रैक्टिस मत करिए। Thank you so much, मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। Bye bye.